हेलो इस्टुएट आप देखते हैं कोश्चन नमबर 29 का और वाला कोश्चन देखिए कोश्चन नमबर और में आपको क्या देर रखा है सॉल्व दा फॉलिविंग सिस्टम ओफ एक्केशन 21 अपॉन एक्स प्लस 47 अपॉन वाई एक्कॉल तो एक्केशन कोश्चन को आप सॉल कर लेते हैं हमारे पास जो एक्केशन दे रखी है वो हमारे पास 21 अपॉन एक्स 47 अपॉन वाई एक्कॉल तो 110 ठीक है और सेक्ट एक्केशन क्या दे रखे है हमको 47 अपॉन एक्स प्लस 21 अपॉन एक्कॉल तो 162 ठीक है अब देखिए हमने पढ़ चुके हैं पहले फ़र्स एप्टर में यह कि यह जदी हम अरपा जो एक्स क्या आता है नीचे डिवाइड में आता है तो हम उसको क्या कर लेते हैं एक अलग वेरिवल में सपोस कर लेते हैं तो हमने यहां पे इसको लेट 1 upon x equal to हमने मान लिया जैसे p and 1 upon y equal to हमने सपोस कर लिया है यहां पे q ठीक है तो हम यहां पे यह पूट करते हैं तो यहां पे कितना हो जागा यह पूरा 21 अलगा होगा तो यहां पे बज़ेगा 1 upon x तो 1 upon x यहां पे हम क्या पूट कर सकते हैं पी तो equation क्या बन जाएगी हमन पास 21 p plus में 47 q equal to 110 यहां पे क्या हो जाएगा 47 p plus 21 q equal to 162 ठीक है तो आपकी यह दो equation पूट हो जाती है हमने इसको equation first suppose कर लिया इसको equation second suppose कर लिया देखिए अब हम क्या करते हैं इन दोनों को solve करने के लिए हमने क्या किया सबसे पहले इन दोनों को first और second को हमने add कर दिया ठीक है first और second को add यह दि हम करते है देखिए p p के सांथ plus हो जाएगा 47 q q की वाले के सांथ plus हो जाएगा तो 21 प्लस 47 हो जाएगा हमारे पास और यहां से 47 और 21 हो जाएगा q equal to यह plus होगा यहाँ पे 110 प्लस में 162 तो यह कितना हो गए 718 4268 p plus 178 2 और 4 68 q equal to हमारे पास यहां पे कितना हो रहा है 267 11 2272 ठीक है 68 यहां से कोमन निकाल सकते हम तो 68 यहां पे बचेगा p plus q equal to 272 तो p plus q equal to हमारे पास आ रहा है 272 divided by 68 अब हम इसको cancel कर लेते हैं देखिए यह 2 से चला जाएगा हमारे पास 236 248 2 बचेगा 2612 फिर 2 बचेगा 2714 2612 2816 17-17 17468 ठीक है तो हमारे पास जो equation बनेगी वो क्या बन जाएगी p plus q equal to 4 ठीक है अब हम क्या करते हैं इसको हमने माल लिया equation third ठीक है अब हम काम करते हैं first हम क्या कर लेते हैं जैसे अभी जैसे हमने क्या किया था इसको plus कर लिया था हम वही चीज क्या कर लेते हैं माइनस कर लेता हम second में से first को माइनस करते हैं तो हमारे पास equation है इस में से इसको माइनस करेंगे यानि 47 माइनस 21 P plus then उसके बाद 47 में से 21 माइनस हो जाएगा 40 sorry 21 माइनस 47 Q equal to 162 माइनस 110 ठीक है अब देखिए 47 में से 21 माइनस करते हैं 7 में 7 जाएगा हमार पास बचेगा 6 46 26 P अब यहां पर plus minus माइनस हो जाएगा क्योंकि बड़े नमबर में से चोटा नमबर नहीं करना हमको 47 बड़ा नमबर है तो 47 में से इसको माइनस करेंगे तो P माइनस Q हमारे पास बचेगा 52 तो P माइनस Q equal to 52 divided by 26 तो 26 है 2 बार में एकेंसिल तो P माइनस Q equal to यह हमारे पास 2 equation होगी हमारे पास 4th अब हम क्या करते हैं जो हमारी equation 3rd और 4th बनी है हम इसको अब solve कर लेते हैं देखिए सबसे पहले देखो यह directly solve हो जाएगी हम क्या कर लेते हैं 3rd और 4th को plus करते हैं हमने क्या किया 3rd और 4th equation को plus किया तो महारे पास क्या हो जाएगा P plus Q equal to 4 तो यहां से P minus Q equal to 2 देखिए हम इसको plus करेंगे तो क्या होगा Q से Q cancel यह हो जाएगा 2P equal to यह होगा हमारे पास 6 यानि कि जो P equal to हमारे पास 2,3 या 6 यानि P की वेलू कितनी है हमारे पास 3 अब देखो अब यह P की वेलू हम किसमें put कर लेते हैं equation 3rd में तीके equation 3rd में इ equation 3rd में पास P plus Q equal to 4 है अब इसमें हमने P की वेलू 3 put कर ली यहां पे 3 plus Q equal to 4 यानि Q equal to 3 दरा के माइनस हो जाएगा इन Q की वेलू कितनी है जाएगा हमारे पास 1 ठीक है तो यह हमको Q की वेलू मिल गई और P की वेलू हमको 3 अलड़ी मिल चुकी है आप हमने क्या suppose किया था देख लेतने हमें starting में हमको ग्योंगे X और Y की वेलू निकालनी है तो 1 upon X equal to हमने P suppose किया था तो यहां पे हम क्या करे यह 3 हाना यह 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 जाएगा इदर तो X कि वेलू हमार पास कितने मिल जाएगी 1 upon 3 ठीक है एं यह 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 हमारे आंसर रहेंगे झाल झाल